असलालेकूम फ्रेंड्स अगर आप खीर खाने के शोकिन है तो मेरी ये स्पैशल रपली खीर की रेसिपी ज़रूर प्राइ कीज़ेगा आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी तो चलिए देखते हैं सो कैसे बनाते हैं यहां पर मैंने 2 kg दूद लिया है इसे मैंने पहले ही बॉर्ल रख दिया है तकरीबन 1 kg तक हम दूद पका लेंगे उसके बाद हम खीर बनाना शुरू करेंगे इसके साथ जो चीज़ें हम ही चाहिएंगी आदा कब मैंने यहां पर चावल लिये हैं और इसे मैंने एक घंटा बिखो दिया है कम से कम आप देर से दू घंटी के लिए चावल को बिखो दें तो अच्छी खीर बनेगी और चावल जल्दी गल जाएंगे इसके साथ हमें थ्री फोट कप की करीब ज्याने पॉना कप की करीब चीनी चाहिएगी साथ ही ड्राइफ फूट में मेरे पास यहा जाए लिया है मैंने यह भी तकरीबन हाव से पॉना कप के करीब है तो यह भी हम इस्तेमाल करेंगे तो चले शुरू करते हैं दूद को हमने तकरीबन आधा रह जाए तब तक पॉल करना है और इसके साथ ही इसमें जो साइडों पे जो तैसी बन रही है इसे हमें साथ- पर आप चपकने मत दीजेगा बलकि इसी दुख में शामल कर दीजेगा इस तरह से जैसे मैं कर रही हूं देखें फ्रेंज दूर तकरीबन आधा रह गया है और आधा मैंने इसे पका लिया है तकरीबन 15-20 मिन तक मैंने इसे पकाया है खुले पैन में अगर आप खीर है आपकी खीर देखें फ्रेंज दूर हमारा तकरीबन आधा रह गया है अब इस स्टेश में हम चावल जो हमने भीगा के रखे हैं उसे डालेंगे चावलों का हम पानी जो है वो थारा निकाल देंगे उसके बात स्मशर से हाथ से चावलों को थोड़ा सा मैश करेंगे और ञारेंगे यहाँ पर जो मैंने ड्राइफ रूट लिया था उसे भी बारिक कर लिया लिया है सबस्टिक जो देखें इस तरह से डिए को को हाथ हुआने व जो वीडियो विडियो नहीं तो अपनी चावल जो डाल दीए मैं आपको करीब से दिखा अगे आई पिल्कुल इस तरह से बारीक मैंने हाथ में से चावल को स्माश करके चूड़ा करके और फिर दूप में शामल किया है देखिए चावल नजर आ रहे हैं कच्छे हैं भी अब चावल डालने के बाद हम तकर बंदा से बीस मन तक इसे पकाते रहेंगे और उसके बाद फिर हम दूसरी चीज़ करेंगे देखिए यहां पर दस में ठोगए चावल और चीनी वगरा हमें डाले हुए साथ ही हम इसमें इलाइची पाउडर डाल देंगे जो पताम प्रिस्ते मैंने क्रश करके रखे ते वह भी मैंने डाल दिये हैं थोड़ी से बताम प्रिस्ते मैंने ऊपर गार्निशिंग करें टोड़ने और अच्छी से मिक्स कर लें देखे फ्रेंट यहां पर हमारा खोया हमने अच्छी से मिक्स कर लिया है इसे मुस्तकिल हमें चमच चलाते रहना है नहीं तो यह नीची चिपकने लग जाएगी अच्छी ची खीर हमारी गाडी हो गई यह बहुत जबदस ती जब तक आपके चावल पूरी तरीक से पकना जाएं गलना जाएं खीर में तब तक आप तक आपने खीर को बकाते रहना है और साथ साथ चमच भी चलाते रहना है ताकि यह नीचे चिपके ना मजीद हम इसे 10 मिट के लिए पकाएंगे और देखें जाना आप यहां पर हमारी मजधार से रबड़ी खिर बिल्कुल तैयार है कितनी घाड़ी होगा यह ए यह और बहुत यमी बनी है यह इसमें आपको रबड़ी का भी जायका आएगा खीर का भी जायका आएका और बहुत लबद़त यह डिश़्ी सिरसे खिर तक ही तो फ्रेंट्स अगर आपको आज की रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा, बैल आइकन दबा दीजेगा, मेरी वीडियो को ज्याते से जदा शेयर करें, सपोर्ट करें, आखिर में दौाओं में याद रखेगा, अपना वाफेस